देखते हैं, कह रहा है कि एक शिक्षक ने सामूहिक व्यायाम के लिए छात्रों का एक ठोस वर्ग में खड़ा करने का प्रयास में पाया कि 24 बच्चे गए, मतलब कि 24 को छात्र बच जाते हैं अगर वर्ग में उनको खड़ा किया जाता है। उसने वर्ग के आकार में एक छात्र बढ़ा दिए, मतलब कि अब 24 बच जा रहे हैं, इसलिए इसने क्या किया कि वर्ग में प्रत्येक वर्ग प्रत्येक वर्ग में एक एक छात्र बढ़ा दिए, वर्ग के आकार में एक छात्र बढ़ा दिए, मतलब स्क्वायर शेप में समझ रहे ना, जैसे आप चेस बोर्ड देखो ना, स्क्वायर शेप में रहता है, तो ये भी इसी तरह से ऐसे आपका स्क्वायर शेप में है एकदम। तो इसने एक छात्र बढ़ा दिया, यानी कि अब यह इस तरह से हो गया, ठीक है। तब क्या पाता है, तब यह पाता है कि 25 छात्र कम हो जाते हैं, छात्रों की संख्या निकालिए। तो यहाँ मान लेते हैं, माना माना प्रत्येक प्रत्येक पंक्ति में, प्रत्येक पंक्ति में पंक्ति में छात्रों की संख्या, प्रत्येक पंक्ति में छात्रों की संख्या बराबर x तथा पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या बराबर में x, ठीक है। पंक्तियों की संख्या भी क्या होगी आपकी x ही होगी, और प्रत्येक पंक्ति में छात्रों की संख्या भी x ही होगी, क्योंकि ये वर्ग शेप में बैठ रहे हैं प्रश्न से। अच्छा, छात्रों की कुल संख्या, छात्रों की कुल संख्या, कुल संख्या क्या हो जाएगी, तो कुल संख्या जो होगी, आप देखो पंक्ति में, पंक्ति की संख्या में एक पंक्ति में छात्रों की संख्या से गुना कर देंगे तो क्या पाते हैं, 24 छात्र बच जाते हैं। इस तरह से रखने पर 24 छात्र बच जाते हैं, तो प्लस 24 या अच्छा, फिर उसने क्या देखा कि वर्ग के आकार में एक छात्र बढ़ा दिए, यानी कि पंक्तियों की संख्या भी x प्लस वन कर दी और छात्रों की संख्या भी x प्लस वन होगी हर एक वर्ग, हर एक पंक्ति में। तो यहां से हो जाएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर, मतलब कि x plus one into x plus one कर दिए तो 25 छात्र कम हो जाते हैं, समझ गए ना। तो यह दोनों जो है क्या है, छात्रों की कुल संख्या ही है, तो दोनों को एक दूसरे के बराबर कर देंगे, समझ रहे हैं ना। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस में 24 बराबर यहाँ हो जाएगा x square plus two x plus one minus का पच्चीस, तो यह यह कट जाएगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। 24 बराबर में दो एक्स माइनस का चौबीस, यहाँ से इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, तो माइनस का दो एक्स बराबर माइनस का अड़तालीस हो जाएगा, यह कट जाएगा, एक्स बराबर में आ जाएगा यहाँ से चौबीस, ठीक है। तो एक्स बराबर चौबीस आ गया, इसलिए छात्रों की छात्रों की कुल संख्या कुल संख्या, आप ये वाली ले लो चाहे ये वाली ले लो, एक्स स्क्वायर प्लस में चौबीस, यानी कि चौबीस का स्क्वायर प्लस में चौबीस, तो चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर और प्लस में चौबीस जोड़ देंगे यहाँ से, टोटल छह सौ छात्र हैं, ठीक है। इसमें भी रखोगे ना तो वही आएगा। Question number.